कुछ दाने चावल के लेने होंगे, थोड़ा सा सिंदूर लेना होगा, चमेली का थोड़ा सा तेल लेना होगा और एक हल्दी का टुकड़ा लेना होगा। इतनी सामग्री लेकर आप किसी को अपने वश में आसानी से कर सकते हैं और यह वशीकरण कभी ना टूटेगा और ना ही इसके विषय में कोई जान पाएगा कि किस बंदे ने किसके ऊपर वशीकरण कार्य किया है। यह बहुत ही प्रचंड वशीकरण का एक तरीका होगा। अगर आप चाहें इस वीडियो को थोड़ा सा और देखें और आप किसी को भी अपने वश में आसानी से कर सकते हैं। चाहे आपके ऑफिस में कोई भी स्त्री हो या कोई पुरुष हो, उससे आप शादी करना चाहते हैं, कह नहीं पा रहे हैं, उसके मुंह से कहलवाना चाह रहे हैं, तो आप इस प्रयोग को करिएगा। अगर आप अपने परिवार में किसी से प्रॉब्लम चल रही है, आपकी अनबन चल रही है, जैसे माता पिता में, सास ससुर में, या जो भी आपके रिलेशन में आते हैं उनसे आपकी अनबन चल रही है, आप उनको अपने वश में करना चाहें, आप इस प्रयोग को आसानी से कर सकते हैं। अगर आपके ननद नंदोई या देवर देवरानी, सास ससुर जैसी कोई चीज़ों से आपकी लड़ाई झगड़ा चल रहा है और उनको आप अगर अपने वश में करना चाहते हैं, आप ये चाहती हैं कि आपकी जो सास है आपको बेटी का दर्जा दे, तो आप इस प्रयोग को आसानी से कर सकती हैं। और कोई पुरुष अगर किसी से शादी करना चाहे, मन चाह प्यार करना चाहे और संगत भी करना चाहे, तो ये प्रयोग आसानी से आप कर सकते हैं। इसमें आपका उतना ही लगेगा जितना मैंने आपको बताया है। चलिए मेरे प्यारे भक्तों, मैं आपको पूरी जानकारी दूंगा। नमस्कार, आप देख रहे हैं Gharelu Tantra Vidya. इस वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मेरे प्यारे भक्तों, मैं हूं तांत्रिक छन्नूलाल और आपको मैं वशीकरण के लिए एक छोटा सा तरीका बताने जा रहा हूं। ये छोटा सा तरीका ज़रूर है, लेकिन ये बहुत ही प्रचंड वशीकरण का तरीका होता है। इस प्रयोग को बड़े बड़े राजाओं ने प्रजा के लिए और प्रजा ने राजा के लिए किया है। चलिए मैं आपको बताना चाहता हूँ कि ये वशीकरण क्या होता है। ये तिलक वशीकरण है। तिलक लगा करके आप ये वशीकरण करेंगे। आपको सिर्फ इसी चीज़ का तिलक लगाना है, मगर तिलक लगाने से पहले आपको इसके ऊपर, इस सामग्री के ऊपर कुछ मंत्र पढ़ना होगा। मंत्र बहुत ही आसान है, बहुत बड़ा मंत्र नहीं है, कोई बहुत ज़्यादा मंत्र उच्चारण नहीं करना है। ये छोटी सी सामग्री के ऊपर छोटा सा ही मंत्र करना है और बहुत बड़ा आपको मज़ा उठाना है। आप बहुत पूरा मज़ा उठा सकते हैं, भरपूर आप आनंद ले सकते हैं इस चीज़ का। अगर आप चाहें तो आप इस प्रयोग को अपनी इच्छा अनुसार कर सकते हैं। तो चलिए मैं आपको बताता हूं कि ये मंत्र और इसका पूरा तरीका आपको कैसे मैं बताऊंगा, क्योंकि वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा और आप देख नहीं पाएंगे। तो चलिए जल्दी से आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आ जाइए, डिस्क्रिप्शन को चेक करिए और चेक करके मैंने ऊपर ही ऊपर इसका पूरा तरीका और मंत्र कैसे इसको करना है सब कुछ मैंने आसानी से बता दिया है। दोस्तों, वीडियो अच्छा लगेगा तो शेयर करिएगा और लाइक ज़रूर करिएगा।